तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung keyboard के अंदर नया अपडेट आया और कमाल के वहां पर बहुत सारे नए फीचर को ऐड कर दिया गया है। दोस्तों ये नए फीचर क्या है और कैसा ये अपडेट आया जो कि मैं आगे आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung keyboard के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है अपने अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाएंगे, वहां पर अपडेट में जाएंगे तो आपको लिख जाएगा यहाँ पर एक नया अपडेट आया है जो कि Samsung keyboard के अंदर आया है। यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे नए नए फीचर्स को यहाँ पर ऐड ऑन किया गया है और ये अपडेट को कब रोल आउट किया गया है यहाँ पर आपको दिख जाएगा, नीचे की तरफ बता देता हूँ। और जो कि ये 12 तारीख को, मतलब कल की डेट में इसको रोल आउट किया गया है, जो कि eighty one M, eighty one point thirty M B का ये अपडेट आया है। इसमें बहुत सारे नए फीचर ऐड ऑन किए गए हैं। तो इसको कर लेते हैं अपडेट। अपडेट होने के बाद मैं आपको बताता हूँ कि कौन कौन से इसमें नए नए फीचर को ऐड ऑन किया गया है। तो इसको होने देते हैं अपडेट। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसको अपडेट कर लिया और इंस्टॉल हो चुका है लेटेस्ट वर्जन। तो सबसे पहला जो यहाँ पर अपडेट दिया गया है वो है स्पेलिंग एंड ग्रामर करेक्ट को लेके। आप ऊपर देख रहे होंगे ये पहले ही One UI 4.0 में रोल आउट कर दिया गया था, अब उसको अच्छे से इंप्रूव कर दिया गया है, बोल सकते हैं अब उसको अच्छे से एक्यूरेस कर दिया गया है। और उसमें एक नया फीचर और ऐड कर दिया गया है कि अब वहां पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं कि कौन सी ऐप में ये आपको इनेबल हो और कौन सी ऐप में डिसेबल हो। मतलब कि अगर ये इंग्लिश और ग्रामर की आपकी किसी ऑफिशियली ऐप्स में आप डालना चाहते हैं या फिर ऑफिशियली कोई आपका मेल है उसमें देखना चाहते हैं और फालतू के आपके जो ग्रुप्स आप चलाते हैं या फिर फ्रेंड्स के साथ चैटिंग करते हैं आप चाहते हैं उसमें ना सजेशन दिखे, तो आप इसको हटा भी सकते हो और इनेबल कर सकते हैं। ये वर्क कैसे करता है तो उसके लिए मैं ले जाता हूँ आपको व्हाट्सएप पे। व्हाट्सएप पे ले जाने के बाद आप देखेंगे मैंने एक यहाँ पर एक लिख के रखा हुआ है। आप देखेंगे मैंने जानबूझ के यहाँ पर ग्रामेटिकल मिस्टेक भी करी है और स्पेलिंग मिस्टेक भी करी है और बहुत सारी यहाँ पर मिस्टेक करी, जैसे कि like I live Bhopal live की मैंने यहाँ पर स्पेलिंग गली की लिखी है तो वहाँ पर आपको मुझे सजेशन कर रहा है ग्रीन हाईलाइट में I am YouTuber करके मैंने यहाँ पर सजेशन कर रहा है और ये मैंने बहुत सारी चीज़ें गलती करी है। अब मैं यहाँ पर देखूंगा ये क्लिक करके तो आप देखेंगे यहाँ पर वो बता देगा कि आपने आ यूट्यूबर आएगा, I am a YouTuber आपको सजेस्ट कर रहा है, आप यहाँ पर सेंड कर सकते हैं। और यहाँ पर my name का चैनल आएगा और यहाँ लीव आएगा, मतलब कि आपको गाइड कर रहा है लीव इन भोपाल, आपको यहाँ पर पूरा प्रॉपर गाइड करेगा। आप यहाँ पर थ्री डॉट्स में देखेंगे तो यहाँ पर और देखेंगे आपको पूरी तरह से यहाँ पर गाइड करता है। तो बहुत ही अच्छा ये वाला ऑप्शन है, जैसे कि बहुत शानदार ये वाला फीचर काम कर रहा है। आप देख रहे होंगे बहुत अच्छे से काम कर रहा है। अगर आप नहीं चाहते कि ये आपकी व्हाट्सएप पे चले या फिर और कोई सी ऐप में चले, आप इसको डिसेबल भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर, यहाँ जाना है आपको सजेस्ट टेक्स्ट वाले पे, यहाँ जाना है आपको मैनेज ऐप वाले ऑप्शन पे। ये यहाँ पर बाय डिफॉल्ट ये ऑफ रहता है तो मैंने ऑल ऐप्स के लिए इनेबल कर रखा है। आप नहीं चाहते जिन ऐप्स के लिए काम करे, लाइक ये लाइक मैं चाहता हूँ यार ये फेसबुक के लिए काम ना करे तो फेसबुक पे काम नहीं करेगा, और भी मेरी इंस्टाग्राम चैटिंग पे काम ना करे, तो आप यहाँ पर ऑटोमेटिक उस ऐप्स को सिलेक्ट कर लेंगे और वो वहाँ पर वर्क नहीं करेगा। तो सबसे पहला जो फीचर था वो यही है, कमाल का फीचर है ये वाला। उसके बाद दोस्तों सेकंड फीचर क्या है उसके लिए वापस मैं आपको ले चलता हूँ। यहाँ पर, यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड फीचर ये है कि we have adjust the part of variety of customer country to match the, मतलब उन्होंने कंट्री के हिसाब से वहां पर, पहले क्या होता था हर कंट्री के हिसाब से वहां पर उन्होंने सिंबल लगा सके थे, लैंग्वेज चेंज बटन लगा सके थे। अब उन्होंने सबको बिल्कुल चेंज सेम कर दिया। अगर आप Samsung galaxy कोई अब्रोड या बोल सकते हैं कोई बाहर जाके कंट्री में आप परचेस करते हैं तो वहाँ पर भी आपको सेम लेआउट मिलेगा जो कि आपको अपनी इंडिया में मिल रहा है। तो आप चाहें तो अगर उस लेआउट को चेंज भी करना चाहें तो आप यहाँ पर चेंज भी कर सकते हैं। प्रीवियस की मतलब जो नॉर्मल पहले आते थे उसके हिसाब से आप चेंज भी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, Samsung keyboard की सेटिंग में जाना है, लेआउट में जाना है। कैसे आपको यहाँ जाना है Samsung keyboard की सेटिंग में, सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है लेआउट में, सॉरी यहाँ जाना है आपको लेआउट में। लेआउट में जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है बटन एंड सिंबल में, और आप इसको अल्टरनेटिव और डिफॉल्ट में कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा भी हुआ है। अब आप उसको की एंड स्पेशल करेक्ट में जाके लेआउट को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों थर्ड जो ये लिखा है, थर्ड में उन्होंने क्या लिखा है कि हम आपको thank you बोलते हैं क्योंकि हमने सारे कस्टमर के लिए इजीली कर दिया आपको समझाने के लिए कि कैसे उसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर उन्होंने समझाया है और उसको अच्छे से ब्रीफ कर दिया है कि ताकि आप उसको अच्छे से यूज़ कर सकें। उसके बाद जो फोर्थ नंबर पे दिया गया वो है कीबोर्ड को लेके, और कीबोर्ड में बहुत ज़्यादा यहाँ पर चेंजेस किए गए। मतलब कि पहले अगर आप क्या होता था तब इनकन्वीनियंस, पहले कीबोर्ड में क्या होता था, अगर आप किसी चीज़ को डिलीट करना चाहते थे तो वहाँ पर आप वन सी फिक्स्ड, मतलब कि डिलीट करने में बहुत ज़्यादा इशूज़ होते थे, या तो पूरे डिलीट हो जाते थे या फिर पिन भी डिलीट हो जाते थे। अब उसको अच्छे से यहाँ पर मॉडिफाई कर दिया गया है। When deleting everything include pin item is display so that you can choose the delete pin clip as well. अगर आप किसी डिलीट करते हैं पिन आइटम को तो वहाँ पर आपको डिस्प्ले होता है you can choose to delete pin clipboard as well. आपको आप चूज बताएगा कि आपने पिन आइटम को सिलेक्ट कर लिया, अगर आप उसको डिलीट करना चाहते हैं। पहले वो सजेशन नहीं देता था, अब आपको वहाँ पर सजेशन देगा। The issue will clipboard text not being visible when setting theme और डार्क। पहले क्या होता था क्लिप कार्ड में जब आप वो थीम्स को चेंज करते थे डार्क मोड या लाइट मोड में तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा इश्यूज रहते थे। अब वो उसको फिक्स कर दिया गया है। And duplicate toast popup saying, मतलब कि अगर किसी आपको कोई आपने पहले से कॉपी करा हुआ है और उसको दोबारा कॉपी करते हैं तो वहाँ पर आपको मैसेज आता था copied to clip guard, this has been copied to clip guard और this item has already clip guard, उसको भी फिक्स कर दिया गया। आप आपको दोबारा वो मैसेज नहीं दिखाएगा। The issue will clip guard not adding internal in some carrier has been fix, और भी कुछ इश्यूज थे उसको भी फिक्स कर दिया गया है। और patch function not work, the cause will patch function not working after abnormal termination of the Samsung notes app has been fixed. पहले क्या, क्या होता था, अगर आप Samsung नोट्स यूज़ कर रहे हैं और मतलब कोई हैंगिंग होने के कारण या कुछ प्रॉब्लम होने के कारण अगर आपकी Samsung की नोट्स ऐप बंद हो जाती थी तो उसके बाद वो पेस्ट ऑप्शन वर्क नहीं करता था। अब उस ऑप्शन को भी सॉल्यूशन कर दिया गया है और साथ में वहाँ पर एक नया ऑप्शन दे दिया गया है, update has been pin item not to do not change abruptly when re entering the clipboard. अगर आप वहाँ पर पिन आइटम के पिन आइटम में बार बार क्लिपबोर्ड में जाएंगे तो ऑटोमेटिक वो चेंज हो जाता था, वो चेंज नहीं होने वाला। And update has been made so that the status last view clipboard move और क्लोज can be maintain. And कोई लास्ट में क्लिपबोर्ड को जहाँ पर उसको बंद कराया वो वहाँ पर आपको मिलेगा जब भी आप अगली बार उसको ओपन करेंगे। तो आप इसको एक्चुअल में वर्क कैसे करता है वो देख लेते हैं। मैं आपको ले चलता हूँ वापस अपने व्हाट्सअप की चैट में। यहाँ पर आने के बाद मैंने यहाँ पर क्लिपबोर्ड में आ गया हूँ।
तो पहले आपको कॉपी वाला बता देता हूँ। पहले कॉपी लाइक मैंने इसको पहले से ही कॉपी कर लिया है। कॉपी करने के बाद अब मैं दोबारा इस पर कॉपी पे क्लिक करता हूँ और कॉपी पे करता हूँ। तो अब पहले वहाँ पर नोटिफिकेशन आता था कि आपने उसको पहले से ही कॉपी कर रखा है, ऑलरेडी कॉपी। अब वो आपको नोटिफिकेशन नहीं आने वाला, उसको वहाँ पर उन्होंने रेक्टिफाई कर दिया गया है, उसको चेंज कर दिया गया है। उसके बाद वापस आप यहाँ क्लिपबोर्ड में जाएंगे। क्लिपबोर्ड में जाने के बाद अगर आप किसी आइटम को अब यहाँ पर जैसे लाइक मुझे मैंने इसको पिन करा, यहाँ से मैंने उसको पिन कर लिया और अब मैं इसको डिलीट करना चाहता हूँ तो वो अब आपको बताएगा डिलीट वन पिन आइटम। पहले ये ऑप्शन नहीं आता था, अब आपको बताएगा कि आप पिन आइटम को डिलीट कर रहे हैं, अगर डिलीट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं आप देख लो, तो ये आपको सजेशन करेगा। और अगर आप यहाँ पर पहले क्या होता था, अगर आप यहाँ पर सिलेक्ट करके सबको डिलीट करते थे तो आपको बताता था कि आपने एक इंक्लूड पिन आइटम भी आपको सिलेक्ट करना है, बता रहा है कि आपको पहले नहीं पता, तो आप समझ लो कि आपने वहाँ पर एक पिन आइटम को भी यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। अगर आप गलती से डिलीट कर रहे हैं तो आप उसको बचा लीजिए। तो एक तो ये ऑप्शन दे दिया गया है यहाँ पर, दूसरा वहाँ पर उसको एक्टिफाई कर दिया गया है। और अगर आप किसी चीज़ को सिलेक्ट करके अगर बैक आते हैं, लाइक अब मैंने मान लो मैंने मैंने यहाँ पर आया, मैंने इसको सिलेक्ट करा और उसको बंद कर दिया, दोबारा मैं यहाँ क्लिपबोर्ड पे गया तो वापस आप देखेंगे वो वापस खुला ही हुआ मिलेगा आपको, पैक नहीं मिलेगा, मतलब वहीं के वहीं आप वापस पहुंच जाओगे। तो ये भी नया अपडेट्स दिया है। तो ऐसे ही दोस्तों क्लिपबोर्ड में कुछ जो भी बग्स थे क्लिपबोर्ड के वो भी फिक्स कर दिए गए हैं। यही नए अपडेट्स है और ये नए फीचर एड ऑन किए गए थे Samsung keyboard में। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें और मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।